Hello friends, welcome to all of you in your YouTube channel kids learning with naina. आज मैं आप सभी के लिए एक कहानी लेकर के आई हूँ, उपहार का बंटवारा। ये कहानी जो है अकबर और बीरबल से संबंधित है। चलिए सुनते हैं हम लोग। बादशाह अकबर को विद्वान और प्रतिभाशाली पुरुषों को अपने दरबार में रखने का बहुत शौक था। जब भी कोई प्रतिभाशाली व्यक्ति उसके राज्य में आता तो वह उसे अपने मंत्रियों में शामिल कर लेते थे। अकबर का दरबार गुणी व बुद्धिमान लोगों से भरा हुआ था। इनमें से नौ लोग अकबर के दरबार में नवरत्नों के रूप में जाने जाते थे। वे असाधारण, प्रतिभाशाली और अपने अपने क्षेत्र में निपुण थे। उन्हीं दिनों महेश दास नाम का एक युवक अकबर के राज्य में एक छोटे से गांव में रहता था। उसने अपना पूरा जीवन इसी गांव में व्यतीत किया था। अब वह दुनिया की यात्रा करना चाहता था। उसने बादशाह के महल व बड़े नगरों के बारे में बहुत सारी कहानियाँ सुनी थी। उसे यहाँ घूमना रोमांचक लग रहा था। उसने निश्चय किया कि वह बादशाह अकबर के दरबार में जाएगा और वहाँ नौकरी पाने की कोशिश करेगा। वह बहुत भीड़ वाले बाजारों व नगरों से हो करके गुजरा और अंत में शहर पहुँच गया। महेश दास महल के दरवाजे के पास तो पहुँच गया, किंतु अंदर प्रवेश नहीं कर सका। द्वारपाल ने उसे पकड़ लिया। उसने पूछा, आप कहाँ जाने की सोच रहे हैं? महेश दास ने उत्तर दिया, मैं बादशाह को देखने जा रहा हूँ। द्वारपाल ने जोर से हंसकर कहा, मुझे लगता है उन्होंने तुम्हें व्यक्तिगत रूप से अपने भोजन कक्ष में रात के खाने के लिए आमंत्रित किया है। महेश दास शांत रहा। द्वारपाल ने पुनः कहा, तुम्हारे लिए बादशाह को देखना संभव नहीं है, वह बहुत व्यस्त हैं। अब महेश दास थोड़ा चिंतित हो गया, दुखी हो गया। फिर जो है बोलता है द्वारपाल, मुझे बादशाह का आदेश है, किसी को भी अंदर नहीं जाने दिया जाए। महेश दास ने द्वारपाल से अंदर जाने के लिए बहुत आग्रह किया, मिन्नत किया। द्वारपाल ने फिर बोला, मैंने तुम्हें कहा ना, मैं तुम्हें अंदर नहीं भेज सकता हूँ। महेश दास ने कहा, परंतु क्यों? द्वारपाल ने कहा, क्योंकि तुम गरीब हो। हर व्यक्ति बादशाह को देखने के लिए मुझे कुछ देता है, जैसे एक गाय, एक बकरी या कढ़ाई कढ़ाई की हुई चप्पल। तुम मुझे क्या दे सकते हो? महेश दास ने कहा, मेरे पास अभी तो कुछ भी नहीं है, किंतु मैं वादा करता हूँ कि जो कुछ भी मुझे बादशाह से उपहार के रूप में मिलेगा उसमें से मैं तुम्हें आधा दे दूँगा। द्वारपाल जानता था कि बादशाह एक उदार व्यक्ति हैं। वह अक्सर उन्हें देखने के लिए आने वालों को महँगे उपहार दिया करते हैं। इसलिए द्वारपाल जल्दी से सहमत हो गया, मान गया। महेश दास ने महल में प्रवेश किया। वह बहुत महँगे कढ़ाई किए हुए पर्दे व कालीन देख करके हैरान हो गया। पूरा महल लाल बलुआ पत्थरों से बनाया गया था और बेहद ही खूबसूरती के साथ सजाया गया था। बादशाह अकबर दरबार के बीच में बैठे हुए थे। महेश दास ने अकबर के सामने झुककर अभिवादन किया। अकबर ने कहा, तुमने मुझे जो सम्मान दिखाया है उससे मैं बहुत खुश हूँ। बताओ, बदले में तुम्हें उससे क्या चाहिए? महेश दास ने कहा, जहाँ पनाह, यदि ऐसा है तो मुझे सौ कोड़े मेरी नंगी पीठ पर बरसाने का इनाम दे। सम्राट बहुत हैरान हो गए। उन्होंने कहा, यह तो बहुत अजीब इनाम है, तुम क्यों मुझसे ऐसा इनाम मांग रहे हो? महेश दास ने कहा, महाराज, जब मैं आपसे मिलने के लिए आ रहा था तो द्वारपाल ने मुझसे कहा कि आपसे जो भी मुझे प्राप्त होगा उसका आधा मुझे उसे देना होगा। बादशाह अकबर हंस पड़े और बोले, यह एक गंभीर विषय है। इसका मतलब है द्वारपाल अपना काम करने के लिए रिश्वत लेता है, इसकी सज़ा उसे मिलनी चाहिए। द्वारपाल को पकड़ कर लाया गया और उसे रिश्वत लेने के अपराध में सौ कोड़े मारने की सज़ा दी गई। फिर अकबर ने महेश दास से कहा, तुम बहुत ही चतुर व्यक्ति हो, क्यों न तुम मेरे दरबार में मंत्री के रूप में शोभा बढ़ाओ। महेश दास ने कहा, जी जहाँ पनाह, आपकी मेहरबानी है। महेश दास इस अवसर को पाकर बहुत ही खुश था। उस दिन से वह बीरबल के नाम से जाना गया और उसकी बुद्धि की कहानियाँ दूर दूर तक व्यापक रूप से फैलनी शुरू हो गई। तो ये थी कहानी अकबर और बीरबल की। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अच्छा लगा है तो लाइक करिए वीडियो को, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर अब तक नहीं किया है तो। Thanks for watching, bye bye.